हम लोग इससे पहले मेंडल स्लाफ इनेरिक्षेंस देख चुके हैं, उसके बाद इनकम्प्लिट डॉमिनेंस, कोड डॉमिनेंस और मल्टिपूल एलेलिज्यम, यह सारी चीजे जेनेटिक्स में हम लोग देख चुके हैं, अब आईए हैं, जेनेटिक्स में आगे हम लोग आज शुरू करते हैं, इंटरेक्षेंस अब जीन्स, इंटरेक्षेंस अब जीन्स क्या है, तो मेनलियन प्रिंस्पूल से हम लोग जानते हैं, कि कोई डॉमिनेंट एलेल जो है, जब डॉमिनेंट ट्रिंस को दिखाई पड़ता हैं, लेकिन बहुत फार ऐसा हुटता है, कि कोई नन एलेलिक जीन किसी जीन के साथ इंटरेक्ट करके, उसके फेनोटाइप को अल्टर कर देती हैं, तो अगर कोई जीन अपने प्रेजेंस से नन एलेलिक जीन के फेनोटाइप को अल्टर कर दे, तो इसको उम लोग काते हैं, इंटरेक्शन ओब जीन्स, तो जीन्स के इंटरेक्शन का पहला के इस बास्टन और पूनेट ने देखा था, पॉल्ट्री के अंदर में, पी और रोज, सिंगल जीसिव है पी का भी और सिंगल जीसिव है रोज का भी, यानि कि रोज भी सिंगल पर डोमिनेंट है और पी भी सिंगल पर डोमिनेंट है, लेकिन पी और रोज ये दोनों जो है तो डोमिनेंट, अब पी और रोज जब क्रॉस होता है, उन्होंने क्या पाया कि पी और रोज को क्रोस कराने पर एक नया टाइप नया फ्रिन गागरोज करा नपन«aining है», वह मिलता है ≤ मिलती है वादने लोच एगना 1049 कि उनका कंसेप्ट था कि ये रोज जिसको हम क्रोस करा रहे हैं उसमें निस्चित रूप से सिंगिल सिंग्ल का चीन बी रहा होगा और पी जिसको हम क्रोश करा रहे हैं उसमें भी ृप्ते होगा तो अगर विशन पтобыो दिखाई पढ़ेगा और रोज के इसी हो गया सिंगिल तो उसको हम लोग पी-पी से रिप्रेजेंट करते हैं और पी को रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल पी से तो आर आर पी-पी माले सिंगिल का जियर हो गया आर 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 और पी-पी तो यह निश्ची दूप से पी होगा और यह निश्ची दूप से रोज ह अब जब इन दोनों को क्रॉस कराया गया, तो F1 चेंदर्शिर का जो रिजल्ट मिला, यह रिजल्ट मिला, R, R, P और P, तो यह रोज का जिन और P का जिन, यह दोने के प्रजेंस के कारण, यह यह है, तो नया तो रोज रहा और नया पी रहा, बलकि यह क्या हो गया, एक नया फिनो टाइप हो गया, जिसको कि वाल्ट का जाता है, अब अगर हम इसका F2 जेंदर्शन निकाल लें, तो पूनेत स्पैर के अंदर में इसको हम लोग पूट अप कर दें, तो पूनेत स्पैर के अंदर में अगर पूट अप करेंगे, तो गैमेट हो जाएगा, यह तो R और P मानने Capital R और Capital P, Capital R small p, small r capital p, small r, small p, इतना ही male gamet होगा तो इतना ही female gamet भी हो जाएगा तो capital R, capital P हो गया, capital R, small p हो गया, small r, capital P हो गया, small r, small p हो गया, अब cross करा दें, तो R, R, P, P, यानि कि सब capital हो गया, capital R, capital P, and small p, अब इस combination को अगर हम देखें, तो यहां हम क्या देखते हैं, कि capital R, capital P, यानि कि रोज और P, दोनों का दीन जहां मोजूद है, दोनों का एलिल भी मोजूद है, तो वो निश्ची दूप से walnut हो जाएगा, यह walnut होगा, यह walnut होगा, यह walnut होगा, यहां भी capital R, capital P, यह दोनों है, capital R, capital P, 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 capital P, capital R, capital P, capital P, तो दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तो वालनट होगा, नाइन, लेकिन अगर हम इसको देखें तो यहां क्या है आर तो दोनों कैपिटल है लेकिन पी दोनों स्मॉल है आर कैपिटल है और पी दोनों स्मॉल है आर कैपिटल है अब पी दोनों स्मॉल है तो यह तीनों में कैपिटल आर के साथ में कैपिटल पी नहीं है इसलिए निश्टी रूप से क्या हो जाएगा रोज हो जाएगा तो रोज हो गया थ्री इसको देखें, आर दोनों स्मॉल है, अब P कैपिटल है, आर दोनों स्मॉल है, आर दोनों स्मॉल है, पी कैपिटल है, तो ये निश्चित रूप से की P हो जाएगा, तो P हो जाएगा 3 और ये अकेला जो है, ये हो जाएगा, सिंगल, तो सिंगल हो गया, 1 तो ratio देखने में लग रहा है, जासे की 9 इस्टो 3 इस्टो 3 इस्टो 1, यानि की di-habit cross का जो ratio वैसा ratio रहा है, लेकिन actual में ये di-habit cross है नहीं, चुकि di-habit cross में क्या होता, 9 हमको मिलता कौन, 9 मिलता, dominant, यहाँ dominant तो है, रोज और P, walnut तो हम parent को लेके चले ही नहीं है, लेकिन यहाँ हम क्या देख रहे हैं, कि हमको 9 मिल रहा है, walnut, तो इस तरह से ये जो है, तो निश्टी रूप से R और P, याने कि रोज और P, जीन के interaction का product है, तो एक ये पहला case पहाँ है, तो वार्षन और पूनेट को मिला था, interaction of genes का, इसके बार interaction genes के अंदर में हम लोग other types देखें, तो एक है आपका recessive epistatic gene, recessive epistatic gene में क्या होता है, कि एक है recessive gene, दूसरे non-allylic dominant gene के expression को mask कर देता है, तो इसको हम recessive epistatic gene कर देते हैं, और जिस gene को mask करता है, वो gene hypostatic gene कर दाता है, example हम लोग ले सकते हैं, coat color in mice, mice के अंदर में तीन प्रकार का जहाचो coat color देखने को मिलता है, एक black, दूसरा albino, और तीसरा egoti, ब्लैक dominant over albino, तो इसको हम capital B से लिखें, और albino का small b से, egoti dominant gene है, तो इसको हम capital A से लिखते हैं, और हम मान लेते हैं कि इसका research gene small a small a, अब अगर small a, small a capital B, capital B, ऐसा अगर कोई mice का देने कि में कपो, तो यह color में black हो जाएगा, तो coat color इसका black हो गया, अब अगर हम इसको cross कराते हैं, capital A, capital A, small b, small b के साथ में, तो यह albino होगा, इसलिए albino होगा, क्योंकि albino gene जो है, वो egoti gene को mask कर देता है, अब F1 generation में अगर हम आएं, तो F1 generation में क्या आ जाएगा, F1 में आ जाएगा capital A, small a, capital B और small b, तो यह mice egoti हो जाएगा, अब अगर हम इस से ल, F2 generation को निकालें, तो capital A, small a, capital B, small b, यह हो गया, F1 generation, क्योंकि जाएगा, अब F1 generation को जाएगा, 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 F1 generation को ज स्मॉल ए स्मॉल ए स्मॉल भी स्मॉल भी तो जब भी कैपिटल ए और कैपिटल भी दोनों अगर है तब तो वह यह गोटी हो जाएगा लेकिन अगर कैपिटल भी नहीं रहेगा उसके साथ स्मॉल भी रहेगा कैपिटल एक साथ तो वह एली नहीं नहीं है यह ऑल भी नहीं दो हैं इसको मास्क्र देगा इन षरह जाए गवियर बीन रहा जाएगा छाथ यह पांच छह साँच आख नो तो नायन हो गया एक और कि कि यह बच्छाइगा यह बिन हो जाएगाiller यह बिन हो जाएगा यह बेस्ट आल Lot एलबीनो हो गया तो फोर हुआ एलबीनो और इसमें कैपिटल भी है स्मॉल ए के साथ में यह तीन हो ब्लैक हो जाएगा तो तीन हो गया ब्लैक तो रेशियो अगर हम देखें तो क्या आ गया 9 is to 3 is to 4 तो इस तरह हम क्या देखते हैं कि रेशिशिव एपिस्टेटिक जीन का रेशियो आता है 9 is to 3 is to 4 इसको सप्लिमेंटी जीन के नाम से भी जाना जाता है आए अब हम लोग इंटरेक्शियों जीन का दूसरा केस देखें दोमिनेंट इपिस्टेटिक जीन ये एक दोमिनेंट जीन है जो अपने प्रदेंस से सभी नन एलेलिक जीन के एक्सप्रेशन को मास कर देता है चाहे वो डोमिनेंट रहें चाहे रिसिशिव रहें तो एक्जाम्पूल इसमें हम लोग ले सकते हैं कोर्ट कलर आफ कोकुरवीटा के अंदर में आपको तीन डिफ्रेंट कलर होता है फ्रूस्ट का एध है वाइट दूसरा कलर है येलो और तीसरा कलर है ग्रीन येलो हो डोमिनेंट और ग्रीन इसका रिसिशिव रहें के अल्बिनो इपिस्टाटिक जीनगां तो ये डोमिनेंट ईपिस्ट्रेटीक जीनगां इसको छोन ऊसल के इभarrive वास कर देते हैं Proseाफ्रों आप अगर कोई प्लान्ट ऐसा है जिसके फ्रूट का सेप में जिसके फ्रूट का कलर है येल्व तो निश्टी तूझ सेस्ट में क्या होगा इसमॉल ए स्मॉल ए वाई ए कैपिटल वाई और कैपिटल वाई यी将ру गेनी में तो ये येल्लो हो गया और अगर उसके बाद capital A capital A और capital Y capital Y लेज़ा अब यह green नहीं हो करके white हो जाएगा चुकि capital A क्या करेगा y के expression को mask कर देगा अब हम इसके F1 generation को अगर देखे तो F1 generation में क्या आजाएगा capital A small a capital Y small y तो capital A present है इसलिए यह निश्ची तुप से white हो जाएगा तो यह भी white हो गिया तो f1 generation हुआ white अब अगर हम इसका f2 generation निकाले है तो f2 generation निकालने के लिए unit square में value को हम लोग फुटप करते हैं तो capital A और capital Y एक हमेट हो गया capital A small y small a capital Y और small a small y capital A capital Y capital A small y small a capital Y small a small y अब क्रास करा दिए तो capital A capital A capital Y capital Y capital A capital A एक है तो ये white, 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 तो total देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दरस, ग्यारे बारे तो 12 हो गया आपको white तो white हुआ 12 अब दूसरे case में आवें जिसमें कैपिटल वाई है वो येलो हो जाएगा तो ये येलो हो जाएगा ये येलो हो जाएगा चुकि कैपिटल ये दुनों में नहीं है ये येलो हो जाएगा तीनों में से किसी में कैपिटल ये नहीं है लेकिन कैपिटल वाई है तो येलो हो गया तीन और एक जो बच गया, जिसमें दोनों small a है और दोनों small y है, तो यही green होगा, तो green हो गया एक, तो ratio आ गया, 12 is to 3 is to 1, तो इस तरह हम चाहँ देखना है कि dominant epistatic का ratio आता है, वो 12 is to 3 is to 1 होता है, तो यह 3 gene आज हम लोगों ने देख लिया, एक हम लोगों ने पॉल्टी का case देख लिया, एक recessive epistatic case देख लिया, और एक dominant epistatic gene का case देख लिया, अब इसके बाद हम लोगों को innovative gene देखना है, duplicate gene देखन तो हमको लोग उसको अगले दिन करते हैं, तो हमको लोग उसको अगले दिन करते हैं,